कि मैं आज आपको के लिए क्लास कमपर्टेटिव कर रहे हैं मैं उन्किल के वन वर्श अप्टिविशन लेकर रहे हैं जो कि किसी भी क्लास के लिए बहुत इंपोर्टेंट है जैसे कि आप लोगों को पता है CHSL, SSC, MTS हर तरह का अपना लोग फॉर्म अप्लाई कर चुके और इंजाम बहुत हिंद्धिक है तो मैं आज आपको क्लिए लेकर आए हूं जिसका आपका CGL, SSC, CHSL, हर का प्रीवर्श का कोईचर में लेकर आए हूं ठीक है तो प्लीज ध्यान के साथ, कॉंसेंट्रेशन के साथ बनाया रहें और बारीकी से देखें जैसा कि यहां पर लिखा वर्फर्ष्ट में आपका यह दिखें जाए ठीक नो लांगर टिंज यानिव अनिंग मतलबिगा वर्फ life वास्तू घिसका नतरल दिनों के बात इल्यों कैल नहीं क्या गरा हो बहुत दीनों के बाद लोग निकालते है को wh出來 जिसका य्यानि क्या पिलम आ प्स करना जीता भी कोचन लेका है पुछा हुआ कोचन है ठीक है वन फू बलीब इन फैट यानि की फैट मतलब क्या होता भाग वन मतलब जो बली मतलब विश्वास करना फिट मतलब भाग यानि कि जो इंसान विश्वास करता हुआ कि भाग मतलब जो वाग्यावादी जो होता है कोई कि इसान की जो हो वैसे देखा जाएगा भाग्या पर मतलब बैठा हुआ कि हम कल पढ़ेंगे मेरा नोक्रिक लेजाए पर ऐसा तो रही होता है भाग कोई सब कुछ नहीं होता है अपना से खुछ मेनत करना पड़ता है देन आपर यूद कि इसान जो कि कर सकता है अनितिंग मतलब कुछ भी फोर मनी यानि कि पैसो के लिए होते हैं बहुत लोग जो पैसो के लिए क्या किसी का जान भी ले लेते हैं तो इस एक टाप को इंसान क्या बोलते हैं मर्सेनरी एमियार सब प्रीपीशें आपको रिपीट हुआ है कोई नेख्स आते हैं, one who goes on foot, one who goes, यानि कि जो इंसान जाता हो पर क्या से, पैर से, foot या feet हो सकता है, feet मतलब पैर होता है, foot मतलब पैर होता है, तो जो इंसान पैर से चलता है, उसको क्या बोलते हैं, pedestrian, p-e-d-e-s-t-r-i-a-n, pedestrian, okay, छिसके पास क्या नहीं हो था फैस मतलब पैसा कर दो वन जो было न गरःब है उसका रिजन कुछ और हो सकता है कोँछ और सकते हैं जालत तर का इसनान के पास बजान करके पास हो उसको कि हैं हो कि पक दान पापड कर रहा है यानि की पापड की पास पैसा उतना नहीं है तो इसका पैसा नहीं के पापड या दखना नेक्स वह इंसान इस मतलब खाना टू मतलब बहुत ज्यादा है मैं जब सब्सक्राइव हiquer सब्सक्राइब का जिए उसे हम क्या बोलते हैं ग्लाटन के हिंदी यह जै tulee सब्सक्राइब कर देझ सबाखाक कर देखार नहीं हम उसको ऑर डिक्षा नेटा है लेकिन जो इंसान के वल कैसा दो भासा जानता हो उसे हम क्या बोलेंगे bilingual b-i-l-i-n-g-u-a-l language मतलब पता है कोई भासा होता है इसमें क्या लागा bilingual हो गया b-i-l-i-n-g-u-a-l okay that's a complete mix आते हैं one who is human place यानि कि वह वह इंसान जो खाना क्या करता है human place human place यानि कि पता है विस्ताकाहारी और सठभाहारी जो इंसनन हुमन finde उसको मैं एक और उनुपनीसले सुरुण आपके मुणलें की छो इन्सां को ऑंठालि मॉद्ग मासहार यह इन्साठाल उसको बैए कावलने कि ठनीबल यानि कि मासहारी का क्यों आदियो और से खाता उसको क्या बोलेंगे देखिए आगया ना यहां पर आपका ज़स्ट है कि इतना तू लेंगवज जो दो लेंगवज को जानता है उसके क्या बोलेंगे बाइल लेकिन वण हूनो मेनी लेंवज यानि की एक से जादा अधीक से अधीक भासा जानने वाले इंसान क्या बहलेंगे पॉल यह लोट और से पिए जिए लड उटी ओके नेख चाते हैं वह वह बैसा इंसान जो कि क्या सेल मतलब क्या होता है बेचना शीट मतलब बिठाई हो गया और प् यानी कि पोला लंगे है स्नियों इपी सी टी ऐओ इंडिया जो की क्या बेश्था हो स्विस और में पूछा हुआ था पीजय का एक सेम टाइम यानि कि वर फूलिस एक स्यंपर एक साथ एक साथ लुद्अ इसको लेगे पड़ले समय थिक एसे ज़्यादा तो एंगलीस कर तो एंगलिस कर तो भूषी जैसे इस इसका मतलब समझेगा है क्या होता है यानिक सब्दों के लिए एक सब्सा जैसे कि जो बहुत बोलता है इंदी में वाद्शाल उसी परकार यहां पर दिया था इस परकार का जितना भी कोचन था आपको 10 या 15 कोचन होंगे ठीक है अहर कोचन 3 कोचन का है थिरी मांक सा तरहीं पर आपका कंप्लीट हो रहा है और कोचन 3 मांक का है तो ध्यान से पढ़िए क्योंकि एक्जाम बहुत ही नजदिक है इस एम्टीएस का भी फरवरी में अपरिल में ले लेगा शेचसर का उसे पहले वन मंथ पहले ले ला है यानि कि दो-तीन महीन आप बाद इंगलीज का बहुत ही महत्व है होर कोचन कितना 20 नंबर का और 20 कोचन है और आपको पता होगा 20 कोचन है और थिरी मार्क्स का है तो क इतना हो गया साथ इससे आप साथ गयन कर सकते हो इंगलीज से के वल्ट और वन वर स्यूशन आपका आता है इतिंक फॉर या फाइप आता है यानि कि आपको 20 मार्क्स का आ सकते जाम में सीजल में ज्याद है या तैस्टेनोग्र आपन और ज्याद आते है और जितना भी ले है झाल